नमस्कार मैं संदीब कस्यप और आप देख रहें निवस्ट्रैक। आज अपने इस खास सो संदीब का समीकरन में आज आपको दिखाएंगे। उत्तर प्रतेश की राजनीती में जातियों का रंग। उत्तर प्रदेश का चुनावी इतिहास इस बात का गवा है कि राज की राजनीती में जाती का क्या महत्तो है इस बार का विदानसवा चुनावी जातियों के रंग में रंगता नजर आ रहा है देखे ये रिपोर्ट हमने उत्तर प्रदेश की राजनितिक माहोल में जातिय समीकरन को समझने की कोसिस की तु हमें पता चला उत्तर प्रदेश के राजनितिक इतिहास के हर एक पन्ने पर जातिवाद नजर आएगा जी हाँ, यहाँ हर जाति का अपना एक अलग वोट बैंक है कुद जातियों और वर्ग बिसेश पर राजनितिक दलों का प्रभाब भी माना जाता है जाति की राजनिति के चुनावी समीकरन को समझना कोई रॉकेट साइंस नहीं है यूपी में 53 फिसदी वोट पिछरे वर्ग का है इनमें करीब 50 जातियां आती है तो वहीं 11 फिसदी यादव है जो ओबेसी का कुल 20 फिसदी है 43 फिसदी गैर यादव वोटर है बात करें SCST की तो यहां 21 फिसदी से ज़्यादा है 2022 में पिछरा वर्ग में सामिल उन नासी जातियों पर अपनी पकर को मजबूत करने के लिए सियासी रसा कसी तेज हो गई है राज्य में स्वर्ण मद्दाता की आवादी 23 फिसदी है जिसमें सबसे ज़्यादा 11 प्रतिसद ब्राम्मन है तो वहीं 8 फिसदी राजपूत और 2 फिसदी कैस्त है ऐसे में इन्हें किंग मेकर भी माना जाता है हकीकत यह है कि बीजेपी हो या समाजवादी पार्टी दोनों ही इस विदानसवा चुनाव को जाती के अस्तर पर लणने की तयारी कर रही है चाहे बीजेपी हो या समाजवादी पार्टी दोनों ही इस चुनाव को जातिये रंग में बदलने के लिए तैयारी कर रही है समाजवादी पार्टी के नेता अकलेस यादव अच्छे से समस्ते हैं कि चुनाव अगर बीजेपी की रननिती के मुताविक धार्मिक भावनाओं के आधार पर लड़ा गया तो वो पिछड जाएंगे और बीजेपी समस्ती है कि धर्म के साथ उसे जाति का घोल भी चाहिए पिछला चुनाव यानी 2017 में बीजेपी की भारी बहुमत से जीत में धर्म से ज़्यदा जाति आधारित राजनिती की ही भूमिका रही थी बचपन में पूजा के अंत में कहते थे धर्म की जय हो अधर्म का नास हो प्रानियों में सदभावना हो विश्व का कल्यान हो क्या वर्तमान की राजनिती इस रास्ते से भटक गई है लग तो कुछ ऐसा ही रहा है बीजेपी पर आरोप है कि धर्म के मानकों का इस्तमार हिंदू धर्म को आगे बढ़ाने के बज़ाए मुसल्मानों के खिलाफ खड़ा करने में ज्यादा किया गया नतीजतन सभी पार्टियां अब मुसल्मानों से दूरी बनाने लगी और मंदिर मठो की प्रकिर्मा करने के लिए तयार हो गए क्योंकि इसका फाइदा उन पार्टियों को ज्यादा नहीं मिलना था चुनाव के दौरान क्योंकि बीजेपी ने खुद को हिंदू हित की पार्टि का पेटेंट ब्रांड बना दिया है दूसरे दलो को इसका तोर मुस्किल लग रहा है समाजवादी पार्टि ने इस बार बीजेपी की उसी जाती आधारित राजनीती को अपनी रननीती हिस्सा बनाया पहला काम किया मुलाइम सिंग यादब के वक्त से बनी यादबो की पार्टि की छवी को तोरना और फिर बीजेपी समेथ दूसरी पार्टियों से गैर यादब पिछरी जातीों को जोड़ने की कोसिस करना अखलेस ने बीजेपी को ही जटका देते हुए स्वामी प्रसाद मोरे जैसे ताकतवर मोरे और पिछरी जातीों के नेता के साथ-साथ तारा सिंग और धर्म सिंग सैनी जैसे नेताओं को अपने साथ चोड लिया जातियों को अपने अपने खेमों में धाकेलते राजनेताओं का तुर्रा या भी है कि वो अपने अपने सर्वजन हिताय, सर्वजन सुखाय चाहते हैं सबका विकास और सबका विश्वास के नारे पर चलते हैं मगर नजर वोटर और नेता की जाती पर है जब तक देश की जनता जातिवाद से उपर उठकर मद्दान नहीं करेगी तब तक देश का कल्यान होना मुश्किल है इसी के साथ लेते हैं विराम बिलेंगे इस खास सो में अगले बार किसी खास मुद्दे पर बातचीत करने के लिए तब तक के लिए नमस्कार